नमस्ते। हिंदू धर्म में सारी पुण्य कमाना चाहते हैं। हिंदू धर्मचार जो लोग मानते हैं, हिंदू धर्मावलंबी लोग हमेशा से ही पुण्य कमाना जानते हैं और पुण्य कमाना चाहते भी है। तो कैसे? बचपन से हम लोग सुनते जा रहे हैं, इतिहास के किताब में हम लोग बचपन से पढ़े हैं, बच्चे लोग पढ़ते भी हैं, जो चारों धाम के बारे में। चारों धाम की यात्रा करने से, चारों धाम की यात्रा करने से पुण्य प्राप्ति होती है। तो ऐसा ही एक चारों धाम में से ऐसा ही एक धाम है उड़ीसा का जगन्नाथपुरी मंदिर। अचानक से क्यों ये बोल मंदिर को बोलना चाहती हूँ, क्योंकि आषाढ़ महीने की द्वितीया की तिथि में बनाया जाता है रथ यात्रा। रथ यात्रा आने वाले हैं 2021 में 12 जुलाई को रथ यात्रा की उत्सव मनाया जाएगा, पूरी भारत में नहीं पूरी विश्व में। तो ऐसा ही पूरी धाम है जो भारत की पूर्व दिशा में है। क्यों मनाया जाता है jagannath dev की पूजा? इस मंदिर के पीछे रहस्य क्या है, ये मैं इस वीडियो में शेयर करना चाहती हूँ। puri jagannath धाम भारत की पूर्व दिशा में है, उड़ीसा राज्य में। उड़ीसा राज्य में ये jagannath dev की मंदिर है। ये मंदिर के पीछे बहुत तरह तरह के पौराणिक कथा चालू है। तो ऐसा ही एक कथा है जो राजा इंद्रधम को सपनादेश दिया था भगवान विष्णु जी या हरि जी, जो भी नाम बोला जाएगा। उन्होंने बोले थे जो समुद्र तट में जो लकड़ी का एक टुकड़ा मिलेगा उसी लकड़ी के टुकड़े से ही jagannath dev की मूर्त बनाए जाएंगे। तो मालवा के नरेश ने ये बात से सहमत हो गए, राजी हो गए, बोला अच्छा ठीक है। तो jagannath dev की मंदिर में jagannath dev की मूर्ति जो हम लोग पूजा करते हैं वो लकड़ी का ही बना है, पत्थर का नहीं। तो मालवा के नरेश ने भगवान जी की सपनादेश सुन के समुद्र तट से लकड़ी की टुकड़ा लेके आए और उसी लकड़ी की टुकड़े से ही भगवान की मूर्त बनाने की निर्णय किया था। उन्होंने जिसको ये भार सौंपा था वो भगवान विश्वकर्मा जी है। विश्वकर्मा जी को बोला गया जो मैं समुद्र तट से जो लकड़ी का टुकड़ा लाऊंगा, ये मालवा के नरेश ने बोला जो मैं समुद्र तट से जो टुकड़ा लाऊंगा उसी से ही आपको बनाना है jagannath dev की मूर्ति। विश्वकर्मा जी बोला ठीक है ठीक है जी, आप जैसे बोलेंगे वही होगा, पर मेरी भी एक बात आपको माननी पड़ेगी। तो मालवा के नरेश ने बोला क्या क्या है ये बात? मालवा के नरेश को बोला गया अब राजा भी क्यों ना हो, आप कभी भी ताक झांक नहीं करेंगे जब मैं मूर्ति बनाऊंगा। उसके लिए अगर आपको एक महीने भी समय बिताना पड़े, आप ये नहीं झांक सकते कि मैं कितना दूर काम कर रहा हूँ। तो विश्वकर्मा जी की बात सुन के राजी हो गए हमारा मालवा के नरेश राजा इंद्रधम।
पर फिर भी उनके मन में जो इच्छा है, जो क्यूरियोसिटी है, कौतूहल है, वो रोक नहीं पाए, क्योंकि उनको लग रहा था मंदिर के अंदर से मुझे आवाज नहीं आ रहे, विश्वकर्मा जी बना भी रहे हैं क्या मूर्ति, मुझे तो बोल दिया पंद्रह दिन भी लगे, एक महीना भी लगे, आप ताक झाँक नहीं कर सकते। पर राजा मालवा के नरेश के अंदर मन में जो इच्छा हो गया देखने का भगवान जी की मूर्त, वो रोक नहीं पाए और भागे भागे मंदिर की दरवाजा जाके खोल दिया। विश्वकर्मा जी बोले, मैंने आपको बोला था ना, जहां तक आप मंदिर की दरवाजा खोलेंगे वहां तक ही मेरी काम रुक जाएगा। मालवा के नरेश ने बहुत अनुरोध किया जी नहीं, ऐसा मत करो, ऐसा मत करो, फिर भी विश्वकर्मा जी नहीं माने। भगवान jagannath के जो मूर्ति उन्होंने बनाया वो हाथ कटा हुआ है, क्योंकि विश्वकर्मा जी हाथ नहीं बना पाए थे। हाथ बनाने से पहले ही भगवान जी के बात ना सुन के नरेश ने, मालवा के नरेश इंद्रधम ने दरवाजा खोल दिया था। इसीलिए जो मूर्ति हम लोग पूजा करते हैं jagannath देव की, सिर्फ उड़ीसा के लोग नहीं, सारा विश्व के लोग पूजा करते हैं। बांग्ला, बिहार, उड़ीसा सब में ये रथ यात्रा मनाया जाता है। इस्कॉन टेम्पल पे रथ यात्रा मनाया जाता है। बहुत बड़ा रथ चलता है उड़ीसा में। जो रथ चलता है jagannath देव की जो रथ चलता है ना, उसमें सिक्सटीन व्हील है, सोलह पहिया के रथ चलता है। इतना बड़ा एक रथ चलता है सड़कों में। तो इसमें जो jagannath देव को पूजा बैठाया जाता है, मंदिर के गर्भ में जिस jagannath देव की पूजा किया जाता है, वो लकड़ी से बना हुआ है जिसका हाथ कटा हुआ है। यही बोला जाता है जब भगवान का ये निर्देश है, ये jagannath देव की स्वयं निर्देश है, जब मेरी हाथ कटा हुआ ही जो मूर्ति होगा वही पूजा किया जाए। ये तो चलो गया पौराणिक कथा, पर इस मंदिर के पीछे ना कुछ रहस्य भी काम करता है। क्या है ये रहस्य? रहस्य है ये मंदिर 280 फीट्स ऊंचाई में है। इस मंदिर के ऊपर एक ध्वजा लहराता है हमेशा, पर वो ध्वजा ना हवा की विपरीत दिशा में लहराता है। ये भी भगवान की मर्जी है, कोई कोई बोलता है। जो जिस दिशा में हवा चलेंगे उस दिशा में नहीं, उसकी विपरीत दिशा में हमेशा ध्वजा चलेगा। मंदिर के सबसे ऊंचाई में एक आपको चक्र मिलेगा। चक्र देखने के लिए जो मिलता है, बोला जाता है वो चक्र सुदर्शन चक्र विष्णु जी की है। पर चक्र जहां से भी देखा जाए, जिस एंगल से भी देखा जाए, हमेशा वो चक्र दिखाई देता है, सीधा ही नजर आता है। जो भी देखेगा, जहां से भी दिखेगा, उसको हमेशा ये चक्र सीधा दिखता है। इस मंदिर में जो ध्वजा होते हैं वो ध्वजा रोज बदला जाता है, रोज।
45 मंजिल, 45 मंजिल चढ़ के कोई पुजारी इस ध्वजा को रोज चेंज करता है। और हर बार jagannath dev की पूजा में हर बार ये मंदिर में जो गर्भ में जो बैठते हैं, जो jagannath dev की मूर्त बैठा है, वो मूर्त को पानी में प्रवाह किया जाता है, नए तरीके से फिर से बनाया जाता है उसी लकड़ी से। इसीलिए बोलता है jagannath dev की रंग काला है, तो नीम की पेड़ को काट के jagannath dev की मूर्त बनाया जाता है। सड़कों में रथ चलता है। बोला जाता है एक गुड़ीचा नाम की एक krishna भगवान की आ, ये सखा थे, जिस गुड़ीचा के घर तक ये रथ चलता है। रथ यात्रा के दिन jagannath dev की पूरी जगन्नाथ धाम से गुड़ीचा के घर तक ये रथ चलता है, क्योंकि गुड़ीचा को jagannath dev अपने सखा माना था, बहुत ज्यादा प्राण की बंधु माने थे। अब ऐसा ही कुछ और बातें हैं, जैसे आ, मंदिर सरल रेखा में नहीं है, वो वक्र रेखा का होता है, देखने में वक्र रेखा जैसा होता है। और और भी एक बात है, जैसे मंदिर की से जो आपका रथ सड़कों में निकलेगा, पहले रहता है बल, बलराम जी की रथ, जिसको बोला जाता है ताल ध्वज। बीच में रहता है सुभद्रा जी की रथ, जिसको बोला जाता है पद्माध्वज, और गरुड़ ध्वज नाम है jagannath dev की ध्वज का। ये तीनों भाई बहन की मूर्ति की पूजा किया जाता है। और जिसको मैंने पहले ही बोला, पौराणिक कथा में उसकी हाथ कटी हुई है। सारा विश्व से आम जनता ये उत्सव मनाते हैं, उड़ीसा पुरी में आते हैं। और एक बड़ी बात, यहाँ पे भोग प्रसाद जो बांटा जाता है वो कभी भी कम नहीं होता, कभी भी जितने भी श्रद्धालु इकट्ठा हो जाए ये कभी भी कम नहीं होता। भोग प्रसाद मिट्टी की बर्तन में बनता है, jagannath dev की महाभोग प्रसाद है। और लगातार एक साथ सारे मिट्टी की बर्तन लगातार लगाया जाता है सीक्वेंस में। सबसे पहला बर्तन जो होता है उसी में, मिट्टी की बर्तन में पहले खाना बनना शुरू होता है, और आखिरी में जो लास्ट है वो लास्ट में बनता है मिट्टी की बर्तन। तो कुछ ऐसा ही मिस्टीरियस कुछ कहानी के साथ जुड़ा हुआ है jagannath मंदिर की, मंदिर में कैसे पूजा होता है, क्या कौन कौन चीज इस मंदिर के पीछे क्या क्या मिस्ट्री है। और और भी एक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट एक बात बोलनी है। हम लोग हमेशा देखते हैं ना जो मंदिर के ऊपर पंछियाँ बैठे रहते हैं, कबूतर भी बैठते हैं, पर इस मंदिर के ऊपर से कभी भी पंछियाँ उड़ते नहीं है, ना मंदिर में बैठते हैं। तो ये कुछ मिस्टीरियस बातें आपसे शेयर करनी थी। jagannath dev की पूजा आने वाली है, रथ यात्रा आने वाली है 12 जुलाई 2021, 12 जुलाई मंडे के दिन हम लोग रथ यात्रा मनाएंगे।
रथ की रस्सी को पकड़ने के लिए तरह तरह जगह से श्रद्धालु आते हैं, क्योंकि वो बोलते हैं इस रस्सी को पकड़ के जीवन में पुण्य कमाया जाएगा, क्योंकि वो ही कहानी है हिंदू धर्म में हमेशा पुण्य कमाने की बातें बोला गया। और चारों धाम में जगन्नाथ धाम भी एक पूरब दिशा का एक धाम है जिसमें रथ यात्रा सबसे बड़ा त्योहार मनाया जाता है। तो please if you like this video please subscribe my channel, like, uh, hit like button and you can share it with your friends and relatives. Please, thanks for watching Funmax.